मैं दबंगों और पुलिस के सताने से परेशान होकर के यहाँ तक आया हूँ। वो मेरी ज़मीन को हसड़ना चाहता है, हड़प लेना चाहता है। मैंने सज़ा काटी है और 2.5 महीने मेरे बेटे ने सज़ा काटी है।
जो पुलिस प्रशासन है क्या कुछ आपकी मदद कर रही है कि नहीं कर रही?
नहीं, मेरी कोई मदद नहीं कर रहा है पुलिस। मेरे खिलाफ इसलिए जा रही है कि मैं गरीब आदमी हूँ और दलित समाज से। मैं लाठी कर दिया, मैं भाग करके आया हूँ अपनी जान बचाने के लिए।
नमस्कार, मैं ब्यूटी गिरी और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. आज का समय जो है, आज़ादी को 75 साल हो चुके हैं, लेकिन SC ST की प्रताड़नाएं जो है वो अब तक ख़त्म नहीं हुआ है, ना ही कम होने का नाम ले रहा है। लगातार जो दबंग लोग हैं, ऊंचे तबके के लोग हैं, वो निचले तबके को हमेशा दबा कर रखना चाहते हैं, अपनी मुट्ठी में रखना चाहते हैं। अगर वो मुट्ठी से निकलने की कोशिश करे तो उसे कुचल देने की पूरी कोशिश की जाती है। और जो सत्ता में लोग हैं या जो अधिकारी लोग हैं वो भी दबंग लोगों का ही साथ देते हैं। ऐसी ही एक कहानी के साथ, ऐसा ही कुछ दर्द के साथ हमारे साथ लोग कुछ मौजूद हैं, उनसे जानने की कोशिश करेंगे क्या कुछ हुआ आपके साथ और जो पुलिस प्रशासन है वो क्या कुछ आपकी मदद कर रही है कि नहीं कर रही।
नहीं, मेरी कोई मदद नहीं कर रहा है पुलिस प्रशासन।
आप सबसे पहले अपनी परिचय दीजिए और फिर पूरी बात बताइए।
मेरा नाम विनोद कुमार पुत्र भैयालाल, गांव कुतुआपुर, पोस्ट ऑफिस थाना सेरामो दक्षिणी, तहसील सदर, जनपद शाहजहाँपुर से आया हूँ। मैं दबंगों और पुलिस के सताने से परेशान होकर के यहाँ तक आया हूँ। मेरी एक छोटी सी चाय की दुकान है गांव कुतुआपुर में, पीके वर्मा पेट्रोल पंप के सामने। उसी के पास में उत्तर दिशा में एक होटल है जिसका संचालन महेश उर्फ चूनी करता है, जो एक दबंग और हिंसात्मक प्रवृत्ति का व्यक्ति है और वो प्रॉपर मेरे यहाँ का रहने वाला भी नहीं है। 2020 में वो कहीं से आकर के मेरे यहाँ बस गया है। 2020 में वो कहीं से आकर के मेरे गांव में बसा है। वो मेरे गांव का मूल निवासी नहीं है, ना ही मेरे क्षेत्र का मूल निवासी है और वो गुंडा और हिंसात्मक प्रवृत्ति का व्यक्ति है। उसने यहाँ होटल का अपना कारोबार किया है और पास में मेरी जो चाय की दुकान है वहाँ पर मेरी बेशकीमती ज़मीन है। वो मेरी ज़मीन को हसड़ना चाहता है, हड़प लेना चाहता है। NH के पास मेरी, हाँ, वो मेरी पैतृक ज़मीन है, हाईवे पर ज़मीन है, अरबों करोड़ों रुपए की ज़मीन है।
वो ज़मीन आपकी पैतृक है?
और मैं जो चाय की दुकान चला रहा हूँ वो पुलिस प्रशासन से मिल कर के वो मुझे आए दिन परेशान करता है और पुलिस उसके यहाँ खाना खाती है, उसके यहाँ बैठती है। तो उसके हिसाब से पुलिस ने हम पर 2-3 झूठे मुकदमे भी लादे हैं।
अच्छा, आपको परेशान कैसे करता है ये बताइए।
परेशान पुलिस के द्वारा परेशान करता है वो। पुलिस कहीं कहती है कि तुम अफीम बेचते हो, कहीं पुलिस आकर के कहती है कि तुम चरस बेचते हो। पुलिस ने अभी थोड़े दिन पहले हम पर 2 मुकदमे लाद दिए हैं। उसमें मैंने 2 महीने मैंने सज़ा काटी है और 2.5 महीने मेरे बेटे ने सज़ा काटी है। मेरी हाई कोर्ट से जमानत हुई है उसमें।
हाँ, पुलिस से कोई मदद की, मतलब आपने जो मुकदमा दायर किया तो पुलिस आपके खिलाफ क्यों जा रही है?
पुलिस मेरे खिलाफ इसलिए जा रही है कि मैं गरीब आदमी हूँ और दलित समाज से हूँ, इसलिए पहली बात तो मैं दलित समाज से हूँ, इसलिए दलित समाज से जो भी लोग हैं वो नफरत करते हैं और उसे कुचलने का प्रयास करते हैं।
हाँ।
वो दबंग है और क्षत्रिय जाति से है, इसलिए पुलिस और हमारे यहाँ MP विधायक सभी तो क्षत्रिय हैं, इसलिए वो हमको परेशान करते हैं। पुलिस मेरी ज़मीन हसड़ लेना चाहता है, इसलिए।
आपकी चाय की दुकान पे आप बता रहे थे, चाय की दुकान पे घुस के गुंडागर्दी किया, घर में घुस के गुंडागर्दी की,
हाँ, दो बार पुलिस आई है। एक बार उसने मेरी पत्नी के साथ बहुत, अभी ये चंद दिन पहले की बात है, मेरे आने से 6-7 दिन पहले मेरी पत्नी के साथ वहाँ का एसओ और उसके साथ में 2-3 सिपाही आए और मेरे यहाँ जो साधारण लोग बैठे थे उनको उसने उल्टी सीधी भी कहा, हमको भी कहा। जब मेरी पत्नी आई कि साहब आपने मुझे मेरे पति को और मेरे आदमी को 2 महीने की जेल कटवाई है, फिर भी आप संतुष्ट नहीं हुए हैं, आपने अब ये गुंडा एक्ट में जो है मेरे पति को निरुद्ध करने के लिए जो आख्या भेजी है, साहब क्यों परेशान कर रहे हो हमारे आदमी को और मेरे बच्चों को। तो मेरे पत्नी के साथ उसने बहुत अभद्रता भरी बात, अश्लील बातें कही, जो कि मैं इस कैमरे के साथ इतनी अमर्यादित बातें थी जो मैं कह नहीं सकता।
थोड़ी बहुत तो बता सकते हैं, थोड़ी बहुत बताइए क्या कुछ किया।
उसने तो ये कहा है कि मेरी पत्नी से ये कहा कि ये योगी की सरकार है, बहुत दलित बेजामा है, चकचक कर रही है, चमट्टी तेरी मैं लाठी कर दूंगा सही हो जाएगी, ये कहा है उसने, उस ऐसो ने मेरी पत्नी के साथ। और इसलिए मैं डर से वहाँ से भाग आया हूँ कि हो सकता वो मिलकर के कहीं फाफा मऊ जैसी घटना, ये हम पांचों लोगों का कत्ल ना हो जाए। मेरा एक छोटा बच्चा है, वो भी गांव में है, इसलिए मैं भाग करके आया हूँ अपनी जान बचाने के लिए। और सभी सत्ता पक्ष के नेतागण, माननीय मीडिया जी से मेरा निवेदन है कि वो मुझे न्याय दिलवाएं, ये मेरी प्रार्थना है उनसे कि मेरे साथ कहीं अप्रिय घटना ना हो जाए।
आपके ग्राम पंचायत से, आस पड़ोस के लोगों से कोई मदद मिली आप?
मदद नहीं, वो इतने दबंग लोग हैं कि उनके मेरे साथ कोई नहीं बोल सकता है उनके साथ। कई लोगों को मार पीट चुके हैं मेरे गांव में, जो कि वो एक तो शायद वो उनके सामने वो तो नहीं कह सकता है जिसको मारा है, लेकिन मैं बता सकता हूँ किन किन लोगों को पीटा है उन्होंने।
हाँ।
एक तो बबलू सना बिशन दयाल, वो एक बार उनके घर में,
मतलब वो इतना ज्यादा दबंग है कि वो कुछ भी करे लोग मुंह नहीं खोल सकते।
नहीं, कोई नहीं कह सकता उसके खिलाफ, कोई नहीं कह सकता उसके खिलाफ।
आपने जो मुकदमे दायर कराए हैं या आप पे जो मुकदमे दायर हुए उसका प्रूफ है आपके पास?
हाँ, मेरे पास प्रूफ है उनका। मेरे पास ये उसने जो मेरे ऊपर झूठा मुकदमा दर्ज कराया है, तो मैंने जो मुकदमा दर्ज कराया है उसमें मुझे इतने पापड़ बेलने पड़े तब मेरा मुकदमा दर्ज हुआ है। पहली बात, श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय को मैंने ये चिट्ठी लिखी है, अनुसूचित जाति जनजाति आयोग लखनऊ को ये चिट्ठी लिखी है मैंने। उसके बाद जिला अधिकारी महोदय को भी चिट्ठी लिखी है मैंने। उसके बाद 156(3) का कोर्ट में मुकदमा किया है।
इतना सब कुछ करने के बाद ये SC ST act का उस पर मुकदमा दर्ज हुआ है। इसी बीच उसने हम पर झूठा मुकदमा लदवा करके कि इस विनोद की पिटाई से मेरे यहाँ होटल पे काम करने वाले एक लड़के का जो है कान की श्रवण क्षमता समाप्त हो गई है और मैं जेल चला गया, और उसने इस SC act पे पुलिस ने फाइनल रिपोर्ट लगा दी। ये फाइनल रिपोर्ट लगा दी, ये SC ST का मुकदमा है और इस पर पुलिस ने फाइनल रिपोर्ट लगा दी है। और उसके बाद पुलिस ने ये कार्रवाई कर दी है कि मैं बहुत बड़ा गुंडा हूँ और गुंडा में निवृत्त करने के लिए जिला मजिस्ट्रेट के यहाँ से मुझे नोटिस आई है। ये सब मेरे साथ हो रहा है, इसलिए मैं घबरा रहा हूँ कि कहीं पुलिस मेरे साथ, पुलिस और दबंग मिलकर के कोई अप्रिय घटना ना कर दें। हाँ, और जबकि मेरे गांव के प्रधान और क्षेत्र पंचायत के जो सदस्य हैं वो ये लिख रहे हैं कि ये बहुत भला सज्जन व्यक्ति है, अपनी चाय की दुकान चला करके उन्होंने प्रमाणित किया है, मोहर लगाई है, मेरे फोटो पे प्रमाणित किया है कि ये बहुत सज्जन व्यक्ति है, ये प्रमाणित किया है। लेकिन पुलिस अपनी मेरे साथ बाज नहीं आ रही, इसलिए मैं बहुत डरा और घबरा रहा हूँ कि पुलिस मेरे साथ कोई अप्रिय घटना ना कर दे। इसलिए ये देखिए, ये दोनों प्रधान, इन्होंने लिख के दिया है कि ये सज्जन आदमी है। और इसके बाद बीडीसी, उन्होंने भी लिख के दिया है कि ये सज्जन आदमी है। और पुलिस कह रही है कि इतना बड़ा,
बावजूद इसके आप पर गुंडा एक्ट का चार्ज लगाया गया,
और पुलिस ये कह रही है कि इतना बड़ा गुंडा है कि इसके खिलाफ गांव में कोई गवाही नहीं दे रहा है, जबकि ये प्रधान जो है मेरे ग्राम पंचायत में 3000 वोटों का प्रतिनिधित्व करता है और उसने ये लिखा है कि ये सज्जन व्यक्ति है।
गवाही देने। हाँ,
ये पुलिस की कार्रवाई है बहन।
आपकी क्या, किससे जो रिक्वेस्ट कर रहे हैं, गुहार लगा रहे हैं, किससे रिक्वेस्ट है और क्या मांग रहे हैं आप?
ये मेरी मांग है कि उन होटल मालिक और पुलिस के खिलाफ SC ST में मुकदमा दर्ज होना चाहिए और मेरी सुरक्षा होनी चाहिए। मेरे साथ जीवन में अगर कोई घटना घटती है तो ये इस घटना में उन्हीं लोगों का उत्तरदायित्व होगा। मेरा घर में कोई नुकसान होता है, मेरे परिवार का मर्डर होता है या मेरे परिवार को किसी झूठे मुकदमे पर फंसाया जाता है, सभी सत्ता पक्ष और विपक्ष के जो भी नेतागण महोदय हैं उनसे हमारा निवेदन है कि वो मेरी मदद करें और इसकी जांच कराएं, इसकी जांच हो।
हाँ,
अगर जांच में दोषी है वो, उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, SC ST में मुकदमा दर्ज होना चाहिए इनके खिलाफ।
तो ये है पूरा परिवार जो कि पीड़ित है एक दबंग जाति के व्यक्ति से, दबंग लोगों से। इनका साफ तौर पर कहना है कि मामले की पूरी जांच करें, दोषी पाए जाएं जो उसको सज़ा दें, ये से गुंडागर्दी ना किया जाए। जबकि पुलिस जो है गुंडा एक्ट लगाकर गुंडा साबित करने में लगी है, लेकिन वही ग्राम पंचायत और गांव के लोगों का कहना है कि ये जो है ये एक बहुत ही अच्छे इंसान हैं। तो फिर ये पुलिस जो है अलग से गुंडागर्दी एक्ट कैसे लगा रही है? साफ तौर पर आप समझ पा रहे होंगे कि कैसे कुछ दबंग लोगों के आड़ में आके पुलिस जो है वो अपना कर्तव्य ना करके दबंग लोगों की जो है उनकी खुशामद करने में लगी हुई है। पुलिस जो है गरीब लोगों के साथ और जो पीड़ित लोग हैं उन्हीं के साथ उनको न्याय दिलवाने के बजाय उन्हीं के साथ बदसलूकी से पेश आती है। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दें। कैमरामैन आशीष के साथ ब्यूटी गिरी, JANHIT AWAZ.